साउथ अफरीका के खिलाफ मिली भारतिय टीम को हार पाकिस्तान हुई T20 वर्ल्ड कप 2022 से बाहर पॉइंट स्टेवल में मचा बबाल जानेंगे पूरी खबर वीडियो को पूरा देखें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें क्रिकेट से जुड़े हर एक अपडेट अगर आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे टेलिग्राम चैनल को जोईन करना ना भूलें लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी भारत और साउथ अफरीका के बीच सुपर टॉलव का मुकावला खेला गया आपको बता दें इस मुकावले में भारतिय टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 9 विकेट खोकर 133 रन बनाए थे हलाकि इस मुकावले में भारतिय टीम बनी रही पूरे मुकावले में भारतिय गैंदवाजों ने जम कर लड़ाई की हलाकि आखरी ओवर में भारतिय टीम को हर का सामना कहिन अपड़ा है साउथ अफरीका की टीम ने 19 दिसमलब 4 ओवर में 5 बिकेट खोकर इस लक्ष को हासिल कर लिया भारतिय टीम की तरफ से सुर्र कुमार यादों के अलावा अरसदीब सिंग ने सांदार प्रदर्शन किया आपको बता दें भारतिय टीम की एसार के साथ ही पागस्तान की समी फाइनल में पहुँचने की उमीदें लगभग खत्म हो चुकी है दूसरी तरफ साउथ अफरीका की टीम पॉइंट स्टेबल में टॉप पर पहुँच चुकी है अब यहाँ से साउथ अफरीका का समी फाइनल में पहुचना लगभग तैय है भारतिय टीम के अभी दो मुकाबले और बांकी है भारतिय टीम को बस एक और मुकाबला जीतना है और भारतिय टीम भी समी फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाएगी हाला कि साउथ अफरीका की जीत के साथ ही पाकिस्तान में बवाल मचा हुआ है पाकिस्तान की टीम अब किसी भी कीमत पर समि-फाइनल में अपनी जग है नहीं बना पाईगी आपको क्या लगता है कि भारत्य टीम समि-फाइनल तक पहुँच सकती है या नहीं आप अपनी राय नीचे कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें